तो यहाँ पे देखिए बच्चों, हम एल्डिहाइड, कीटोन तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल, अगर इसकी बात एल्डिहाइड की बात करें तो एल्डिहाइड का जो जनरल फार्मूला होता है आर सी एच ओ होता है, ठीक। कीटोन का क्या होता है, आर सी ओ आर होता है। कार्बोक्सिलिक अम्ल का क्या होता है, आर सी ओ ओ एच होता है। क्या होता है, आर सी ओ ओ एच होता है। अगर एल्डिहाइड तथा कीटोन में देखेंगे तो दोनों में कार्बोनिल ग्रुप होता है। क्या होता है, कार्बोनिल ग्रुप। कार्बोनिल ग्रुप जो होता है दो तरीके का होता है। ये दोनों जो है कार्बोनिल ग्रुप के अंतर्गत आते हैं। कार्बोनिल ग्रुप, कार्बोनिल ग्रुप। अब कार्बोनिल ग्रुप में दो ग्रुप होते हैं, एक एल्डिहाइड ग्रुप, दू-, दूसरा होता है ketonic group. Aldehyde and ketonic group होता है, ये दो ग्रुप होते हैं। अब दोनों को अगर कंबाइंड बात करेंगे एल्डिहाइड ग्रुप और कीटोनिक ग्रुप को, तो दोनों को हम क्या बोलेंगे बच्चों, कार्बोनिल ग्रुप बोलेंगे। कार्बोनिल ग्रुप दोनों को बोलते हैं, इसको भी, सी एच ओ को भी, सी ओ को भी। देखो इस दोनों में अंतर क्या है। अगर ध्यान से देखोगे तो ये वाला एल्किल ग्रुप इस कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये एल्किल ग्रुप हो गया, ये कार्बन से जुड़ा हुआ है, और ये कार्बन जो है इस ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड के जरिए जुड़ा हुआ है, तो ये डबल बॉन्ड जो है ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है। और ये कार्बन जो है, कार्बन की जो संयोजकता होती है, वैलेंसी होती है, वो चार होती है। अगर वैलेंसी गिनेंगे तो डबल बॉन्ड, ए, बॉन्ड गिन लो तो एक दो तीन, एक कम पड़ रहा है तो यहाँ पे कौन लगेगा, हाइड्रोजन जुड़ेगा, तो ये हाइड्रोजन हो गया। तो इस तरीके से, इस तरीके से अगर देखोगे तो ये कार्बोनिल ग्रुप है। तो कार्बोनिल ग्रुप में क्या आता है, सी डबल बॉन्ड ओ आता है। जो कार्बोनिल ग्रुप का अगर जनरल फार्मूला अगर समझेंगे तो ये होता है सी डबल बॉन्ड ओ, ये, ये कार्बोनिल ग्रुप का सिंबल है। तो इसमें भी C double bond O ketonic में भी होता है और एल्डिहाइड में भी देखो सी डबल बॉन्ड ओ होता है। अब कीटोन में देखो, कीटोनिक ग्रुप में या कीटोन में देखो क्या होता है, ये आर हो गया, इस ये आर जो है किससे जुड़ा हुआ है, इस कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये कार्बन जोड़ दिए, और ये कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के जरिए जुड़ा हुआ है, और यहाँ पे क्या हो गया, ये एल्किल ग्रुप हो गया। ठीक, अगर देखोगे तो इसमें R C double bond O, R C double bond O, लेकिन यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे क्या है, आर है, एल्किल ग्रुप है। यानी एल्डिहाइड और कीटोन में बस एक फ़र्क क्या है, एक एल्डिहाइड में हाइड्रोजन होता है, जबकि कीटोन में क्या होता है, एल्किल ग्रुप होता है। अब ये एल्किल ग्रुप समान भी हो सकता है, अलग भी हो सकता है। जैसे हम ईथर में बात कर रहे हैं, अगर अलग अलग ये एल्किल ग्रुप होगा तो आर डैश से डिनोट करेंगे, तो ये इसका जनरल फार्मूला क्या हो जाएगा, R C double bond O R dash हो जाएगा, ठीक। ये कीटोन का हो जाएगा। तो ये एल्डिहाइड हो गया। अब इसके जगह पे आर के जगह पे कुछ भी रख दो, ये हो गया, ये सी सी एच थ्री हो गया, और यहाँ पे ये सी एच ओ हो गया, ठीक। तो ये दो कार्बन का एल्डिहाइड है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, एसिटल्डिहाइड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एसिटल्डिहाइड। दो कार्बन का एल्डिहाइड एसिटल्डिहाइड। वैसे एक कार्बन का भी एल्डिहाइड होता है, ये हो गया एसिटल्डिहाइड। एसिटल्डिहाइड हिंदी में भी लिख दे रहे हैं, एसिटल्डिहाइड, ये हो गया एसिटल्डिहाइड, ठीक। एक कार्बन का एल्डिहाइड क्या होगा, एक कार्बन का अगर एल्डिहाइड लिखना चाहते हो तो इस आर को हटा दो, आर को हटा दो, आर को जगह पे क्या लिख दो, एच लिख दो, तो ये हो जाएगा एच सी एच ओ। इसको कहेंगे फॉर्मेल्डिहाइड। क्या बोलेंगे, फॉर्मेल्डिहाइड। ध्यान देना, ये जनरल जानकारी है Organic Chemistry के बारे में। अगर ये सारी चीज़ें अगर ध्यान में नहीं रहेंगी तो आगे के चैप्टर जब रिएक्शन पढ़ेंगे हम, जब रिएक्शन का कन्वर्जन करेंगे और भी चीज़ें जो भी करेंगे वो आपको बिल्कुल नहीं समझ में आएगी। तो ये जनरल जानकारी Organic Chemistry में इतना जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक। ये हो गया फॉर्मेल्डिहाइड, हिंदी में लिख देते हैं। एक बार आप लोग कमेंट करके हमको बता दीजिएगा, इंग्लिश हिंदी दोनों लिखना बताएं कि केवल इंग्लिश में कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर आप कहेंगे तो दोनों चीज़ें बताएंगे तो दोनों बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। ये तो हो गया एल्डिहाइड का। कीटोन का, कीटोन का भी इसी तरीके से आप बना सकते हैं, C H three C O C H three, ठीक। तो ये क्या हो गया, डाई मेथिल कीटोन, ऐसे बोल सकते हो, एथिल मेथिल कीटोन, ठीक, ऐसे बता सकते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्ल के जगह पे लिख सकते हैं आप, देखिए कार्बोक्सिलिक अम्ल की जगह पे ये आर की जगह पे क्या लिख सकते हैं, अगर मेथिल लिखेंगे तो ये हो गया सी एच थ्री, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, दो कार्बन है तो दो कार्बन एक और ये दो, दो कार्बन का अम्ल जो होता है वो क्या हो जाएगा, एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड।
एसिटिक एसिड। ये सारी जनरल जानकारी है, ये सब आपको याद होना चाहिए, पता होनी चाहिए, याद की ज़रूरत ही नहीं है। एक दो बार आप करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, बनाएंगे, एक कंपाउंड, दो कंपाउंड, तीन कंपाउंड अपने से ऐसे ही बनाएंगे। तो ये, ये जो है फंक्शनल ग्रुप है, यहाँ पे आर हमने बस चेंज किया, ये functional group R C O O H, ये तो इतना सामान्य सब में रहेगा, यही चेंज करेंगे हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है बदलता जाएगा, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल बदलता जाएगा। ठीक, जैसे हमने आर के जगह पे सी एच थ्री ले लिया तो ये हो गया एसिटिक अम्ल। अगर इस आर के जगह पे एक कार्बन का हम अम्ल बनाना चाहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, एक कार्बन का अम्ल बनाना चाहते हैं तो इस आर के जगह पे एच लेना पड़ेगा, तो हो जाएगा आ H C O O H. इसका जो नाम होगा फॉर्मिक अम्ल होगा। क्या होगा? फॉर्मिक अम्ल या फॉर्मिक एसिड। क्या हो जाएगा? फॉर्मिक एसिड या फॉर्मिक अम्ल। ठीक, ये एसिटिक अम्ल हो गया। ठीक, इसी तरीके से तीन कार्बन का बना सकते हैं। ठीक, तीन कार्बन को प्रोप कहते हैं तो प्रोपेनिक एसिड हो जाएगा, प्रोपेनोइक एसिड, ऐसे बना सकते हैं सारी चीज़ें। ठीक, ये तो हो गया इसका। अब बात करते हैं नाइट्रोजन युक्त एमीन की बात करते हैं। तो अगर नाइट्रोजन युक्त कंपाउंड की बात करेंगे तो एमीन देख लीजिए, इसको मिटाते हैं। ठीक, अगर एमीन की बात करेंगे तो एमीन की बात करते हैं तो एमीन का जो जनरल फार्मूला होता है आर एन एच टू होता है। क्या होता है? R N H two. Same वही चीज़ है, सेम सारी चीज़ें हैं। केमिस्ट्री में सारी चीज़ें रिपीट होती हैं, बस ध्यान देने की बात होती है। एक जगह अगर आप ध्यान दे दिए सारी चीज़ें वैसे ही थोड़ा सा माइनर चेंज होता रहता है, सारी चीज़ें आएंगी। बाकी हम कंपाउंड के बारे में डिटेल में बताएंगे जब चैप्टर में घुसेंगे। ये हम जनरल जानकारी, आज इंट्रोडक्शन है, पहली हमारी आ, क्लास है, पहली ऑनलाइन क्लास है, तो पहले में हम पूरा इस चैप्टर के इंट्रोडक्टरी पार्ट पूरा जो है हम इसको बताते हैं। तो ये आर जो हो गया एल्किल ग्रुप है, वही alkyl group, alkyl group, alkyl group, वही एल्किल ग्रुप जिसका जनरल फार्मूला क्या है, C N H two N plus one है। ठीक, अब C N H two N plus one ये लास्ट है, इसीलिए हम पूरा डिटेल में बता रहे हैं। जो ध्यान न दियो, यहाँ पे देख लो, देख लो। तो अगर ये कार्बन, एक कार्बन अगर लोगे तो हाइड्रोजन जस्ट इसका डबल लोगे, यहाँ पे टू एन है जस्ट डबल, तो एक का डबल यानी दो गुना कितना होगा, दो होगा, आई प्लस एक जोड़ना है तो तीन हो गया, तो ये क्या होगा, सी एच थ्री। एक लिखा नहीं जाता है इसलिए सी एच थ्री हो गया। अगर इसकी, तो इसको क्या बोलेंगे, ये एक कार्बन का है तो इसको कहेंगे मेथ, ठीक। आ यहाँ पे वाई एल जुड़ा हुआ है तो यहाँ पे लगा क्या देंगे, मेथिल। इसी तरीके से अगर दो कार्बन का लिखना है तो यहाँ पे सी दो हो गया, दो का डबल कितना होगा, चार होगा, चार में एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा। तो दो कार्बन का हो गया, तो दो कार्बन को क्या बोलते हैं, एथ बोलते हैं। यहाँ पे वाई एल जुड़ा हुआ है क्योंकि एल्किल है, वाई एल जुड़ा हुआ है तो क्या जोड़ेंगे, एथिल जोड़ेंगे, ठीक। इसी तरीके से अगर तीन कार्बन का एल्किल ग्रुप, एल्किल लेना चाहते हैं एल्किल ग्रुप, तो इसका जनरल फार्मूला वो हम जानते हैं, तीन कार्बन का तो तीन लिखेंगे, इसका डबल करके एक जोड़ देंगे तो तीन का डबल या दो गुना करेंगे तो छः और एक सात हो जाएगा, ठीक। और इसका नाम देंगे तो तीन कार्बन को प्रोप बोलते हैं, तो हम तीन कार्बन को प्रोप लिख देंगे, लेकिन ये एल्किल ग्रुप है यानी वाई एल जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्रोपिल या प्रोपाइल जो भी कहते हैं, एथिल या एथाइल, मेथिल या मेथाइल, ये सब नाम इसके लिए जाते हैं। तो जो नाम देना चाहें आप नाम बोल सकते हैं, बोलने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लिखा यही जाएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, एमीन की बात करते हैं। अगर इसके जगह पे हम सी एच थ्री रखते हैं तो ये हो जाएगा C H three N H two, तो इसका क्या होगा, मेथिल एमीन। इसका क्या नाम हो जाएगा, मेथिल या मेथाइल एमीन, एमीन। अगर इसी सी एच थ्री के जगह पे सी टू एच फाइव लेते हैं, क्या लेते हैं, सी टू एच फाइव, ये एन एच टू, ठीक, तो ये क्या हो जाएगा, एथिल, ये हो गया क्या, एथिल एमीन्स, तो क्या हो जाएगा, एथिल एमीन। इसी तरीके से सी थ्री एच सेवन हो गया, तो सी थ्री एच सेवन को क्या कहेंगे, प्रोप बोलेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, प्रोपिल, प्रोपिल एमीन्स। ये जनरल जानकारी है। अब यहाँ पे प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी की बात हम नहीं किए हैं। क्यों नहीं बुक किए हैं, क्योंकि जो है जब चैप्टर में जब हम चलेंगे तो सारी डिटेल वहाँ पे हम पढ़ेंगे। यहाँ पे सारे चैप्टरों की जनरल जानकारी, उनके जनरल फार्मूला या जनरल फार्मूला और जनरल नेम उनके हम जान गए हैं, ठीक। ये इसके बाद आता है जैव अणु, बायोमॉलिक्यूल्स। बा, <clears throat> बायोमॉलिक्यूल्स में आपके जो है कार्बोक्सिलिक सॉरी आपके कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ये सारे चीज़ें पढ़ेंगे, प्रोटीन, विटामिन्स वगैरह, और बाकी सारी चीज़ें जो है। एक चैप्टर है आपका <clears throat> Organic Chemistry में दैनिक जीवन में रसायन, ये चैप्टर कंप्लीटली आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, ठीक। इन सारे चैप्टरों में ये जो पांच चैप्टर हमने गिनाए हैं, इसमें से भी कुछ चीज़ें जो है रिमूव की गई हैं, हटाई गई हैं, तो उसको भी हम उसको तो पढ़ेंगे नहीं, उसको बता भी देंगे। आ, अगर ज़रूरी होगा आप कहेंगे कमेंट में तो उसको भी अगर टाइम रहेगा तो विद इन टाइम उसको भी कवर कर लिया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल हमको जो सिलेबस से हटा दिया गया है उसको तो ध्यान अभी नहीं देना है, पहले हम सारी चीज़ें उसको कवर करेंगे जो हमारा सिलेबस है। तो हमारा जो सिलेबस है उसके बिहाफ से हम जो है अगले वीडियो में पहला चैप्टर हम जो है स्टार्ट करेंगे। तो पहला चैप्टर आप डाल लीजिएगा, हेडिंग डाल लीजिएगा, ऊपर डाल लीजिएगा। पहला जब चैप्टर है आपका halo alkane and halo arene, halo alkane तथा हेलो एरीन। नेक्स्ट वीडियो में हम ये नया चैप्टर डिस्कस करेंगे, ठीक। ये नेक्स्ट वीडियो में ये चैप्टर डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए जो है गुड बाय। आप ध्यान से सारी चीज़ों को आप समझ लीजिएगा, ठीक।